लो फ्रेंड्स, वेरी गुड आफ्टेनूंग, कैसे हैं आप सब, फोप आप सब अच्छे होंगे, जैसा कि आप सब को पाता ही, सिक्यूरिटी अनालेसिस एंड पोर्टफोलियो मेनेजमेंट के हमारी सीरीज चल रही है, जिसमें कि आज हम पढ़ेंगे एडवांटेजेस ओ वो किसके लिए वर्क करता है, वो चोटे मोटी कंपनी उसके लिए वर्क करता है, उनको लिक्विडिटी प्रोवाइट कराता है, तो इसमें पहला देखते हैं, पॉस्ट आफिशिंग सिक्यूरिटी इसमें जो भी सिक्यूरिटी इशू किया जाता है, उसका जो पॉस्ट ह होता है वो बहुत ही कम होता है small company can easily approach public इसमें चो चोटी-मोटी company होती है वो क्या कर सकती है public को बहुत ही असानी से approach कर सकती है next provide transparency in dealing इसमें जब आप deal करते हो तो इसमें बिल्कुल क्या होता है हर तरीके से transparency होते है मतलब इसमें किसी भी तरीके का कोई क्या होता है fraud नहीं होता है यानि ऐसा नहीं होता है कि आपको दिखा कुछ रहे हैं देख कुछ रहे हैं बता कुछ रहे कर कुछ रहे हैं ठीक है next है OTC dealers can deal with both market primary and secondary इसमें जो OTC dealers होते हैं वो किसी भी market के साथ डील करते हैं या तो primary भी हो सकता है या तो सेकेंडरी भी हो सकता है ठीक है या तो नए securities को भी खरीद बेश सकते हैं या तो already भी की हुई या खरदी securities है उसको भी sell out या बायक कर सकते हैं इसमें पॉइन आपका वो है free flow of information directly from market to customer इसमें क्या होता है information क्या होता है बिलकुल free flow होता है direct market से information उठाके direct customer को पूरी information दी जाती है और जो जो सही होती है वह information दी जाती ऐसा नहीं होता है कि कुछ उसमें से extra और कुछ गलत information दी जाए का स्टमर को होप आपको यह वीडियो समझ में आया होगा फिर भी किसी को कहीं कोई भी प्रब्म हो तो आप मुझे कमेंट सेक्षिन में कमेंट करके पूछ सकते हैं थैंक यू सो मच प्लीज लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर माई चैनल किसी को भी नोट सेही तो मेरा डिस्क्रिप्शिन बॉक्स चेक कर सकता है थैंक यू